आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। 24 घंटे पहले एक खबर आती है कि लेबनान की कैपिटल बेरूत, नहीं सॉरी, 36 घंटे पहले एक और खबर आती है कि जो गोलन हाइट्स है, Israel ने जो गोलन हाइट्स पे कब्जा किया है, 1967 में सिक्स डे वॉर हुई है, तब से लेकर अभी तक Israel के पास जो सीरिया का गोलन हाइट्स है वो उनके कब्जे में है। वहां पे मजदाल अल शाम के गांव में बम गिरा, 12 बच्चे मारे गए। अब हिजबुल्लाह कह रहा है, Israel ने कहा हिजबुल्लाह ने गिराया है, क्योंकि बिल्कुल आपको पता है कि बॉर्डर जो है वो शेयर करता है, ठीक है। तो मैप में भी ससुरा नहीं दिख रहा है, इतना छोटा ये आप देख सकते हो ना, ये है गोलन हाइट्स, ठीक है। तो बोला कि ये मैप ये हिजबुल्लाह ने किया है। हिजबुल्लाह ने कहा Israel नहीं किया, वो चाहता हम पे हमला करे इसकी आड़ में। जो भी हो, 24 घंटे के अंदर अंदर यानी कि परसों फौद शकार को मार दिया Israel ने। फौद शकार कौन? हिजबुल्लाह का मेन लीडर, उसको खत्म कर दिया। हसन नसरल्लाह का मेन एडवाइजर, समझ रहे हैं, प्रधानमंत्री के सबसे बड़े एडवाइजर को खेल खत्म। हिजबुल्लाह पॉलिटिक्स ओन करती है लेबनान में, आधा लेबनान को रूल करती है। चलो कोई बात नहीं, यहां पे भी Israel नहीं रुका। ईरान की कैपिटल तेहरान में मीटिंग चल रही थी। मीटिंग क्या ओथ सेरेमनी थी, जो नए इनके कौन है, चलो प्रेसिडेंट ईरान के कमेंट बॉक्स में बताओ। तो जो नए प्रेसिडेंट आए हैं ईरान के, अब उनकी मीटिंग चल रही थी, हर कोई गया था, भारत के नितिन गडकरी भी गए थे, सब चंगासी। ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड प्रेजेंट था। प्रेजेंस में बिल्डिंग के अंदर मिसाइल आई या पता नहीं क्या आया, पूरी बिल्डिंग ढहा दी और इस्माइल हनैया 61 साल का मर गया। अब इस्माइल हनैया की बात करें तो ये मॉडरेट लीडर माना जाता था, कतर, टर्की इधर उधर कर रहा था ताकि सीज फायर डील हो जाए। ये जो भी इसका स्टैंड रहा हो, इस्माइल हनैया ने कहा, एक बार इसने कहा था कि मेरे बहुत सारे फैमिली मेंबर्स मारे गए हैं, 60 के करीब, मेरे बच्चे मारे गए, मेरे पोते पोतियां मारे गए, लेकिन हम रुकेंगे नहीं। Israel ने बोला जो भी मारे गए बेटा, जो तुमने हमारे अभी तक बंधकों को बना के रखा है, पहले हमको लौटाओ। हमास ने ही ये लड़ाई शुरू की, हम सबको पता है। 250 लोगों को एबडक्ट किया, भयानक किलिंग्स, और उसके बाद फिर Israel ने जो रिटेलिएट किया, अभी तक गाजा में उनतीस, उनतालीस हजार लोग मारे जा चुके हैं, जिसमें बच्चे बूढ़े हर कोई है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने, आईसीसी ने इस्माइल हनैया को भी कॉन्विक्ट किया और बेंजामिन नेतन्याहू को भी कॉन्विक्ट किया वॉर क्राइम्स के लिए, दोनों को ही कॉन्विक्ट किया। लेकिन खैर वो उसकी, वो खाली फैसले दे सकता है, बाइंडिंग नहीं है किसी के ऊपर। Israel का इतिहास रहा है कि कहीं पे भी छुपोगे हम तुमको ढूंढ के मार देंगे। कहा जा रहा है कि मोसाद इसमें शामिल है पता वता लगाने के लिए, लेकिन यहां पे इस्माइल हनैया जो कि हमास का सबसे बड़ा लीडर, उसको मार दिया।
ईरान की धरती पे मारा है। अप्रैल में आपको याद होगा कि सीरिया में ईरान काउंसलेट पे हमला किया, ईरान ने इधर मिसाइल फायर की, इधर Israel ने, दोनों शांत हो गए। लेकिन अब ईरान ने बोला कि हम नहीं सहेंगे, इनफ इज इनफ। पांच देश सीधा कॉन्फ्लिक्ट में आ गए हैं। ईरान ने कहा है कि हम हमला करेंगे और अली खोमेनी का ये आदेश आया कि हमला कर दो, जो इनके सुप्रीम लीडर है। इंडिया टुडे की मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, उसमें अभी ये डेवलपिंग स्टोरी है, लेकिन एक चीज़ पक्की है, एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई इसके बाद और बोला कि हमला कर दो। हमास ने बोला कि कायराना हरकत है, हम हमला करेंगे। हिजबुल्लाह कह रहा है कि हम हमला करेंगे। सब के सब हमला करने पे आतुर है दोस्तों। Israel मतलब आप ये समझिए कि बहुत बड़ा रीजनल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। अमेरिका बिल्कुल भी नहीं चाहता ये हो, क्योंकि अमेरिका में इलेक्शंस है, अमेरिका में इसी साल इलेक्शन है, अमेरिका से दूर रहना चाहता है। अमेरिका पूरी तरीके से ये कह रहा है कि सीज फायर करो, टॉक्स करो, पीस डील करो, जो भी करो, जो होगा इलेक्शन के बाद देखेंगे। क्योंकि अगर ऐसा Israel अगर सीधा युद्ध में जाता तो अमेरिका को डायरेक्टली आना पड़ेगा, उसकी मजबूरी है आना, उसने डील कर रखी है, Israel को छोटा भाई मानता है तो कुछ कर नहीं सकता। तो भाई हद से ज़्यादा रीजनल कॉन्फ्लिक्ट हो गया और Israel किसी की नहीं सुन रहा। बेंजामिन नेतन्याहू, एक एक्सपर्ट ये कह रहे थे कि बेंजामिन नेतन्याहू को पता है कि अगर मिड टर्म इलेक्शन हुए तो हार जाएंगे वो, तो इसीलिए वो इस चीज़ को एक्सटेंड करते जा रहे हैं, वॉर को एक्सटेंड करते जा रहे हैं। जो भी हो, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ पक्की है दोस्तों, बहुत बुरे हालात हो गए हैं। लेकिन आपके हालात बिल्कुल सुधर जाएंगे क्योंकि हमारा शानदार टेन थाउजेंड एमसीक्यू का कोर्स, कमाल का कोर्स, मजा आ जाएगी आपको। शुरुआत के ढाई सौ स्टूडेंट्स के लिए हमने और ज़्यादा डिस्काउंट दिया, फाइव हंड्रेड ऑफ है अगर आप टेन थाउजेंड कूपन कोड यूज़ करेंगे। चाहे एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपी पीसीएस, यूपी पीएससी, रेलवे, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये कोर्स रामबाण इलाज है। आप ये समझिए कि दस हज़ार एमसीक्यूज कमाल कर देंगे, तो फटाक से कोर्स को अवेल करिए, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। तो बात इतनी सी ही है, और हाँ हिंदी में भी रह गई है। तो बात इतनी सी है कि यहाँ पे जो ईरान है वो सीधा डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि बड़ी वॉर होगी, क्योंकि देखिए लेबनान, सीरिया तो है ही है, ठीक है ना, फिर आपका गाज़ा, वही फिलिस्तीन पूरा का पूरा, उसके बाद आपका ये, अब आपका ये ईरान, ठीक है ना। तो आप ये मान के चलिए कि चार से पांच देशों से सीधा सीधा Israel भिड़ गया है। साउथ, देखिए अरब इजरायली वॉर आखिरी बार जो बड़ी वॉर हुई थी वो योम किपर वॉर थी 1973। उसके बाद कोई बड़े लेवल पे वॉर हुई नहीं है, ठीक है ना। पहली अरब इजरायली वॉर 1948 में हुई थी जब Israel बना। अब मुझे नहीं पता कि सारे देश क्या साथ में आएंगे। एक एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस जो 1979 में बनाया, हिजबुल्लाह, हुतीज, ये जितने भी प्रॉक्सीज ईरान ने खड़े किए, क्या सब साथ में लड़ेंगे? हिजबुल्लाह ताकतवर है, Israel को भले ही ना हरा पाए लेकिन Israel को नुकसान होगा, ये Israel को समझना पड़ेगा। अल्टीमेटली Israel की भी यहाँ पे लोग जाएंगे। मुझे लगता है कि अब जल्द से जल्द सीज फायर करे, हमास तुरंत यहाँ पे होस्टेजेस को लौटाए, वरना तबाही मचने वाली है, भयानक युद्ध होने वाला है। इस्माइल हनैया की बात करें तो ये 2017 तक तो लीडर था जो हमास है, ये पीएम बना था 2006 में जो इलेक्शन हुए थे फिलिस्तीन में, उसमें जो हमास को सीटें आई थी ये पीएम था। लेकिन उसके बाद फिर वही हमास हट गया, कट गया बिल्कुल, गाजा आपके पास, वेस्ट बैंक आपके पास, बट बंटवारा हो गया। और 2017 तक ये हमास का मेन लीडर था, लेकिन उसके बाद इसको पॉलिटिकल विंग दिया गया इस्माइल हनिया को, और वो लीड कर रहा था। और इसको बोला जा रहा था कि मॉडरेट है, मतलब जो सीज फायर डील है, सीज फायर टॉक्स है, उसमें ये शामिल था कि क्या करना है, कैसे करना है। कतर से ये पूरा का पूरा ऑपरेट करता था। ईरान में घुस के मार दिया। ईरान कह रहा है कि तुमने हमारी जमीन पे मारा तो हम छोड़ने वाले नहीं हैं। तो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज्यादा बड़ी हो सकती है, और हम सबको पता है कि ईरान के साथ कौन है। ईरान के साथ है, देख लो बेटा, बहुत कान खोल के सुन लो, जो ईरान है उसके साथ है आपका चाइना और रशिया और नॉर्थ कोरिया, ठीक है ना। तो किधर चला गया नॉर्थ कोरिया? तो यहां पे नॉर्थ कोरिया, ये तीन देश जो है ना, ये सीधा सीधा ईरान के साथ है। तो एक तरीके से ये चार देश, मतलब ये चार बड़े देश अगर युद्ध में कूद जाते हैं, रशिया तो सपोर्ट करता ही है, हालत खराब। उसके बाद आप इधर आ जाओ, अमेरिका और Israel ये साथ में लड़ेंगे, और यूरोप। तो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट बहुत बड़ी, ये मतलब काफी आप समझ रहे हो ना कि बहुत बड़ा हो सकता है ये, हम अगर कुछ और होगा 110% होगा, क्योंकि दूसरी बार ईरान को प्रोवोक किया गया है, ये पहली बार नहीं। हालांकि ईरान पे डायरेक्ट हमला नहीं है, लेकिन एक तरीके से उनके घर में मारा गया। अब अगर ईरान कुछ नहीं करेगा तो वही बोलेगा चूड़ियां पहन के रखी हुई हैं, हिजबुल्लाह, हुतीज, ये सब के सब कूदेंगे। तो आप देखिएगा अगले 24 से 48 घंटे बहुत क्रूशियल होने वाले हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.